छन से जो टूटे कोई सपना, ये गाना आपने सुना होगा, मैंने भी सुना है। इस वक्त फिट बैठ रहा है modi विरोधी माने जाने वाले Ajit Anjum पर। Ajit Anjum ने बाकायदा एक वॉर रूम तैयार किया, सोशल मीडिया पर उसकी तस्वीरें साझा की और उनके जो सहयोगी हैं मसलन रवीश कुमार और ऐसे ही तमाम modi विरोधी पत्रकार, उन्होंने इस चीज को प्रमोट किया। 50 गेस्ट्स की लिस्ट जारी की गई जिसमें यह बताया गया कि ये सारे गेस्ट Ajit Anjum के साथ 3 दिसंबर को रिजल्ट वाले दिन जुड़ेंगे। लेकिन नतीजा क्या हुआ कार्तिक?
अब
उनके विचारों के बिल्कुल उलट।
वही मैं भी सोच रहा हूँ, अगर वो पचास पत्रकार जुड़े होंगे तो वो बात क्या कर रहे होंगे? अगर Modi हारते, राजस्थान में हारते जैसे कांटे की टक्कर थी, मध्य प्रदेश हारते जैसे पूरा एजेंडा चलाया गया, propaganda दिमाग में लोगों के भरने की कोशिश की गई कि जो है शिवराज के खिलाफ तो एंटी इनकम्बेंसी है, वहां भ्रष्टाचार है, ये है, वो है, ऐसा है, वैसा है। छत्तीसगढ़ में भी जो है खूब जो है जनता को बरगलाने की कोशिश की, पंद्रह साल BJP ने सरकार जो है चलाई थी, उसके बाद जो है सरकार पसंद नहीं आई लोगों को, फिर यहाँ ये बने भूपेश बघेल सीएम बने। भूपेश बघेल इतना बढ़िया काम कर रहे हैं कि जो है सुपड़ा ही साफ हो जाएगा BJP का। लेकिन तीनों ही राज्यों में मुझे तो ऐसा नहीं लग रहा कि कहीं भी कांग्रेस टक्कर भी दे रही है, वो कांटे की टक्कर तो मुझे नहीं दिखाई दे रही है Namrata.
मुझे तो हैरानी हो रही है कि पूरा एजेंडा देखिए किस तरीके से चलाया गया। मसलन आप एक तरफा अपनी विचारधारा को लेकर चले, बहुत सारे वीडियोस आप उनके ट्विटर पर जाकर देख सकते हैं, उनके यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर जाकर देख सकते हैं। इस तरीके से मैं तो प्रमोशन भी कर रही हूँ। आप उन वीडियोस में देखेंगे कि उन्हीं उन्हीं सीटों पर वो गए जहां पर थोड़े बहुत एंटी लोग मिले, जहां पर लोगों ने अपने बयानों को रखा।
मिले,
देखिए महंगाई एक ऐसा मुद्दा है जिस पर आप और मैं भी बात करते हैं, उसमें विरोध वाली बात नहीं आती कि आप Modi लहर को ही खत्म कर देंगे या फिर आप बेरोजगारी पर भी हम बात कर सकते हैं।
बिल्कुल। बेरोजगारी पर भी आप बात कर सकते हैं।
लेकिन मुझे याद आता है उनका एक वीडियो जहां पर उस पर खबर भी आपने की थी, टाइटल आपने दिया था पिटते पिटते बचे Ajit Anjum.
जी। जी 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 जी।
वो खबर ये थी कि Ajit Anjum एक जगह पर पहुंच गए, एक पोलिंग बूथ पर पहुंच गए, चार पांच महिलाओं के पीछे दौड़ने लगे।
हम्म।
पहले तो कहा कि मेरे खिलाफ एजेंडा चलाया जा रहा है कि आधा अधूरा वीडियो वायरल कर दिया गया, लेकिन जब पूरा वीडियो सामने आया तो उसमें भी आपको यही देखने को मिलेगा कि जबरदस्ती वो उन महिलाओं से कुछ उगलवाने की कोशिश कर रहे थे। इसके बाद Ajit Anjum काफी ट्रोल हुए।
वो हम्म।
दरअसल वो आ, कुछ महिलाओं ने शायद ये कह दिया था कि मैंने जब वोट डाला तो वहां पर कुछ लड़के खड़े होकर देख रहे थे।
हाँ।
इसी को Ajit Anjum ने भुनाया कि आप क्या कहना चाह रहे हैं, यहाँ पर क्या रेकी की जा रही है, क्या वोट बदला जा रहा है। लेकिन वो उनका जो
ये ये देखिए Namrata जी, ये मुद्दा बिल्कुल सही था। जब महिलाओं ने कहा कि हम जो वोट डाल रहे हैं वो लोग देख रहे हैं, तो हालांकि किसी को नहीं देखना चाहिए, तो अगर Ajit Anjum उसी मुद्दे पर रहते तो मुझे भी अच्छा लगता।
हम्म। लेकिन वो
लेकिन वो पूछ रहे हैं कि आपने किसे वोट दिया? अरे भाई मैं क्यों बताऊं किसे वोट दिया?
हाँ मैं क्यों बताऊं?
नहीं आप बताइए किसे वोट दिया, नहीं बताऊंगी मैं।
और दूसरी बात, फिर फिर आप सोशल मीडिया पर क्या चीज प्रमोट कर रहे हैं कि आप चार पांच औरतों के पीछे भाग रहे हैं। अब देखिए सोशल मीडिया का दौर है, अगर आप किसी का फेक और आधा अधूरा वीडियो शेयर कर सकते हैं तो आपका भी हो सकता है। फिर मुझे एक उनका वीडियो याद आता है जिसमें वो खेतों में चले गए, वहां पर गाड़ी लेके खेतों में कौन जाता है भाई, गाड़ी लेकर खेतों में चले गए, फिर उनकी गाड़ी फंस गई, वहां के किसान उनकी मदद के लिए आ गए और इसको उन्होंने इस तरीके से प्रमोट किया कि देखिए ये जो किसान है ये मेरे साथ है, ये Modi विरोध में है।
हाँ।
हर चीज को Modi विरोध से जोड़ना, आप कोई भी मुद्दा उठा लीजिए और उसी मुद्दे पर आप Ajit Anjum के ट्विटर पे चले जाइए, आपको एक अलग ही एक अलग ही नेगेटिविटी दिखेगी और इसको प्रमोट करते हैं फिर रवीश कुमार। और इसके अलावा बहुत सारे पत्रकार हैं, चाहे अभिसार शर्मा को ले लीजिए, पूरी कह लीजिए कौम चल रही है पत्रकारों की।
नहीं, जैसे अभी हम स्टूडियो में चर्चा कर रहे थे, आप बता रहे थे कि Ajit Anjum मतलब इस विचारधारा के जो लोग हैं, जो modi विरोधी पत्रकार हैं, वो सभी एक दूसरे को प्रमोट करते हैं। रवीश कुमार पुण्य प्रसून वाजपेयी को जो है प्रमोट करेंगे, वो Ajit Anjum को प्रमोट करेंगे, वो अगर इसे प्रमोट कर रहा है तो वो वापस जो है उसका बदला उतारेंगे, वापस में प्रमोट करेंगे। और एक मेरठ का भी वीडियो था, वो जो आप बता, आप जो हम जिक्र कर रहे थे उसका भी, खेत में जो है किसान गन्ने भर रहे हैं ट्रॉली में, लेकिन वो वहां जाके उनसे बात कर रहे हैं और फिर अपनी ही पॉपुलैरिटी को जो बता रहे हैं कि लोग मुझे जो है कितना पसंद करते हैं, मुझे लोग कितना कितना सुनना उन्हें अच्छा लगता है।
हम्म।
ठीक है, अच्छा लगता होगा, लेकिन आप जो एक एजेंडा चलाते हैं वो साफ तौर पे दिखाई देता है। अगर आप फैक्ट्स बताते हैं कि
मैं बताती हूँ कार्तिक, Ajit Anjum जब टेलीविजन की पत्रकारिता करते थे तो हम उन्हें देखते थे, हम उनको सुनते थे।
जी
आज भी अगर आप उनका वीडियो देखेंगे तो वो बहुत नॉलेजेबल चीजें बताते हैं, नो डाउट, लेकिन फिर अचानक से आप उनको देखते देखते ना आपकी खुद की विचारधारा एकदम से ऐसी हो जाती है कि ये क्या बता रहे हैं, ये अपनी चीजों से भटक क्यों गए हैं।
बिल्कुल बताते हैं, बता हिलने लगती है।
बस वहीं पर Ajit Anjum मात खा रहे हैं। और आप कुछ लोग Ajit Anjum को कहते हैं कि अगर ये ये सारी चीजें नहीं करेंगे तो फिर इनकी दुकान कैसे चलेगी। तो ऐसे में कार्तिक, अब तो बड़ी टेंशन वाली बात है।
बिल्कुल वही मैंने जो शुरू में चीज की जो पचास लोग आप बता रही थी वो जोड़ेंगे, वो आखिर बात क्या बात क्या कर रहे होंगे, modi क्यों जीते, modi इन मुद्दों पे जीते, क्योंकि हवा तो बहुत बनाई गई, वीडियो जारी किए गए भ्रष्टाचार के और तमाम तरह की चीजें जो हैं बाहर लाने की कोशिश की गई, लेकिन ऐसा कोई भी एजेंडा चलाने में कामयाब नहीं रहे।
हम्म।
और तीनों राज्यों में जो है वो छत्तीसगढ़ हो आपका और मध्य प्रदेश, जिस राज्य में कहा जा रहा था कि यहाँ तो एंटी एंटी इनकम्बेंसी इतना इतनी है कि BJP का सुपड़ा ही साफ है और वहां सबसे ज्यादा एक सौ छियासठ सीटों पे आगे चल रही है BJP, छत्तीसगढ़ में पचपन सीटों पे आगे चल रही है, राजस्थान में एक सौ चौदह सीटों पे आगे चल रही है, कहीं भी कांग्रेस फाइट में नहीं है।
छत्तीसगढ़ से तो मुझे खुद को भी उम्मीदें थी कि कांग्रेस यहाँ पर टिकी रहेगी, बचा ले जाएगी, लेकिन ये हाँ कुछ भी हो सकता है, लेकिन
मुझे मुझे भी उम्मीद थी कि यहाँ कांटे की टक्कर होगी, लास्ट में जाके कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये नहीं था कि शुरू में ही जो है कांग्रेस का बदल जाएंगी।
चीजें एकदम क्लियर हो जाएंगी। तो ऐसे में जो मैंने गाने की शुरुआत की थी, इसीलिए मैंने मुझे लगा वो फिट बैठ रहा है कि छन से तो टूट ही गया है सपना, लेकिन अब आने वाले टाइम में ये अपने यूट्यूब की दुकान कैसे चलाएंगे, क्योंकि modi के नाम पर तो एक एजेंडा चल रहा है और देखिए वो दिख भी रहा है।
बिल्कुल।
तो Ajit Anjum अब आगे क्या करेंगे कार्तिक, क्या लगता है?
और Ajit Anjum आगे मैं यही सोच रहा हूँ क्या करें, क्योंकि इस चुनाव को वो दो हज़ार चौबीस का सेमीफाइनल बता रहे थे और उनका उनके जितने भी वीडियोस मैंने देखे हैं, जितने भी उनके ट्विटर पे मैंने देखा है, सभी में उन्होंने एक परसेप्शन बनाया है कि पांचों राज्यों में BJP हार रही है। तेलंगाना की हम बात कर सकते हैं, मिजोरम की हम बात कर सकते हैं, वहां BJP का कोई इतना ज्यादा जनाधार नहीं है, लेकिन जो मेन हिंदी पट्टी के तीन राज्य हैं वहां भी जो है Ajit Anjum ने पूरी भूमिका बनाई और सेमीफाइनल बता दिया।
हम्म ठीक, BJP हरवा दी उन्होंने।
<laughs> लेकिन अब जब सेमीफाइनल BJP जीत गई, जो तीन राज्य हिंदी पट्टी के मेन राज्य थे, लोकसभा के हिसाब से भी ये बहुत महत्वपूर्ण राज्य माने जाते हैं, तो अब Ajit Anjum कैसे अपने परसेप्शन को लोगों के सामने सही करने की कोशिश करेंगे?
ये चीज मैं मानता हूं कि राजनीति एक परसेप्शन का खेल है, परसेप्शन पे राजनीति चलती है, लेकिन उस परसेप्शन को आप बिल्कुल यकीन दिलवा देना बार बार, एक कहते हैं ना कि एक झूठ को अगर बार बार आप बोलेंगे तो वो सच लगने लगता है।
ये देखना, हाँ, बार बार बोला जाए, हाँ।
वही काम इन लोगों का था, इन लोगों ने वो झूठ बार बार बोला, वो परसेप्शन बार बार बनाया कि लोगों को लगने लगा कि हाँ BJP तीनों राज्यों में हार जाएगी। लेकिन अब हिंदी पट्टी के तीनों मेन राज्यों में जब BJP जीत के बेहद करीब है, तो अब ऐसे में मुझे नहीं लगता कि अभी मुझे नहीं पता कि क्या करेंगे।
देखिए, एक चुनौती इन तीनों राज्यों में चुनाव हारने के बाद एक चुनौती तो है कांग्रेस के सामने, मंथन करना होगा कांग्रेस को कि क्यों हारी, क्या-क्या गलती हुई, क्या-क्या फैक्टर्स थे, और दूसरी चुनौती होगी Ajit Anjum के सामने। लेकिन आप लगे रहिए, सलाम है आपकी मेहनत को। आप बताइए इस खबर को लेकर आप क्या राय रखते हैं। नमस्कार।